Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो ये शनिवार के दिन का वीडियो है, सुबह का ही टाइम है। ये जा चुके हैं, मतलब मेरा खाना पीना सब कुछ हो चुका है। तो टाइम करेक्ट याद नहीं है, वही साढ़े आठ पौने नौ बजे का टाइम हो रहा होगा। तो मैं बस अपने लिए चाय बना रही हूँ। तो इनके जाने के बाद वही मेरा डेली का ही रूटीन होता है अपने लिए, और इस ठंड में तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि मतलब ये जाते हैं और तुरंत मैं चाय बनाती हूँ और फिर लेके बैठती हूँ। तो वही चाय बन रहा था और इधर एक चाकू मैंने ले लिया था, उसको जो है ये पत्थर पे ना धार लगा रही थी। तो दो दिन से मेरा यही काम चल रहा है, सारे चाकुओं पे मैंने धार लगा दिया है। तो सारे में तो स्टील वाले जितने थे एक ही दिन मैंने सब में लगा दिया, और ये एक रह गया था, ये अदरक वाले डब्बे में मैं रखती हूँ ना, तो ये रह गया था। तो चाय बनते बनते इस पर भी लगा दिया। उसके बाद आ गई हूँ यहाँ पे, तो बस बैठ के चाय पी रही हूँ। और सैटरडे के दिन आता है न्यूज़पेपर में हिंदुस्तान के साथ अनोखी, तो बस वही नीचे गई थी तो लेके आई। और ये ना मेरा बिल्कुल भी छूटता नहीं है, और ऐसे तो न्यूज़पेपर मैं डेली नहीं, बिल्कुल भी नहीं पढ़ती हूँ, मतलब कभी कभार हो जाता है, टाइम मिल जाता है तो पढ़ लेती हूँ, लेकिन अनोखी जो है मेरा नहीं छूटता है। अनोखी मैं ज़रूर पढ़ती हूँ, अगर सैटरडे को टाइम नहीं मिला तो फिर संडे को, लेकिन मेरा छूटता नहीं है, मतलब मुझे पसंद है ये। और बहुत शुरू से ही पहले ना वो शुक्रवार के दिन अमर उजाला के साथ रूपायन आता था, अभी भी पता नहीं शायद आता होगा, तो वो ना मैं मंगाती थी एक दिन, मतलब पेपर वाले भैया से बोल देती थी कि शुक्रवार को मुझे ये चाहिए, शनिवार को ये चाहिए। तो मुझे ना ये सब पढ़ना बहुत पसंद है, इस टाइप की जो है ये सब पत्रिकाएँ हो गईं, और जो ये गृह शोभा, गृह लक्ष्मी ये सब आता है ना, वो सब बहुत मैं पहले तो, अभी तो मोबाइल हो गया है तो थोड़ा सा ये सब कम हो गया है, लेकिन पहले मैं बहुत ज़्यादा पढ़ती थी। तो बस चाय वगैरह पीने के बाद आ गई हूँ किचन में, और ये अलमारी में जो डब्बे इधर उधर हो जाते हैं तो उनको मैंने थोड़ा सा सही किया, और अभी जो है किचन को क्लीन कर ले रही हूँ। तो चाय पीने में लगभग पंद्रह बीस मिनट लग गए, तो हो जाता है, मतलब बहुत जल्दबाजी नहीं करती हूँ, और बहुत ज़्यादा ये भी नहीं है कि बिल्कुल ही आराम से बैठ जाती हूँ, लेकिन पंद्रह मिनट तो हो ही जाता है। देखिए चाय और कभी ये कुछ पढ़ना हो गया तो वो लेके बैठ जाती हूँ, या फिर मोबाइल ही देखने में, तो मोबाइल तो अगर वही है कि एक बार अगर देखना स्टार्ट कर दिए तो कैसे टाइम बीतेगा पता ही नहीं चलेगा।
तो बस किचन को क्लीन कर लिया और अभी जो है बर्तन यहाँ पे आ गई हूँ धोने। तो कुछ बर्तन ना मैंने पहले ही धो रखे थे, जब मैं आटा लगाई थी ना, तो आटा लगाने के बाद जब हाथ धुलते हैं उसी टाइम पे दो चार जो भी थे सिंक में ना सारे मैंने धो दिए। तो अभी ना ठंड बहुत ज़्यादा हो रखी है, धूप बिल्कुल भी नहीं हो रही है, तो इस टाइम पे काम करना बहुत मुश्किल हो गया है। लेकिन काम करना ही है, काम से छुट्टी नहीं मिलेगी, घर के सारे काम हमें करने ही हैं। तो थोड़ा सा दिमाग लगा के, थोड़ी सी समझदारी से और मतलब ये कि टाइम भी बच जाए और हमें ज़्यादा दिक्कत भी ना हो। तो वही है कि जब बर्तन धोना सबसे बड़ा मुश्किल लगता है। वैसे मैं तो पूरे घर का बर्तन मतलब पूरा बर्तन नहीं धोती हूँ, लेकिन फिर भी पानी में हाथ डालना ही मुश्किल हो जाता है। तो मैं क्या करती हूँ ना, जब मुझे ऐसे तो मैं एक ही बार मतलब सारे बर्तन या तो एक ही समय धोऊँ या फिर जब पानी में मुझे हाथ जैसे आटा वगैरह गूँथने के बाद ज़्यादा टाइम तक धोना पड़ता है, अच्छे से धोना पड़ता है, तो जब पानी में हाथ डाला ही है तो उस टाइम पे जितने बर्तन हैं सिंक में सारे मैंने धो के निकाल दिए। तो इससे जो है ना काम आसान हो जाते हैं। और या फिर जो है सारे बर्तन आप इकट्ठा कर लें और एक ही बार धोएँ, तो वो भी थोड़ा सा ये हो जाता है कि टाइम लगता है, लेकिन सही रहता है। मैं जब सारे बर्तन मुझे धोने होते हैं तो मैं ऐसे ही धोती हूँ। बर्तन वगैरह धोने के बाद यहाँ पे टॉवेल को मैंने अच्छे से पानी में धोया। अभी ये जो है ना सारे किचन के नीचे वाले ये दरवाजे साफ़ कर ले रही हूँ, तो ये भी थोड़े गंदे हो रहे थे और वही है कि ठंड की वजह से सफाई थोड़ी सी कम हो गई है। मतलब प्लेटफॉर्म गैस जो ज़रूरी हैं वो तो डेली हो ही जाते हैं, लेकिन जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है नहीं है ना तो उसको हम थोड़ा सा छोड़ देते हैं। तो इसको मैं कई दिन से देख रही थी ना, मुझे बहुत गंदा लग रहा था और सफाई करते समय मेरा ध्यान नहीं जा रहा था, लेकिन बाद में ना फिर देखती थी तो अजीब सा लगता था। तो बस हाथ के हाथ उसको भी मैंने जो है पूरा साफ़ कर लिया। और अभी ये आटा आया था जो है पीस के, कल ही शाम को आया था, तो शाम को नहीं भरा मैंने, क्योंकि ये ना आटा भरते समय थोड़ा बहुत उड़ ही जाता है जैसे बरामदे में भी। तो मैंने सोचा कि झाड़ू लगाने से पहले इसको भरूंगी तो सही रहेगा, जो भी थोड़ा बहुत धूल गंदगी आएगी तो उसको मैं झाड़ू से फिर साफ़ कर लूँगी। तो बस आटा लगाया, सॉरी आटा जो है भरा ड्रम में, और यहाँ पे जिस अलमारी में ये रखा जाता है उसमें भी तुरंत के तुरंत झाड़ू लगा लिया। और इसमें ना देखिए बिल्कुल भी गंदगी नहीं निकली है, क्योंकि ये साफ़ ही रहता है। मैं आटा भी निकालती हूँ ना तो बहुत ध्यान से ही निकालती हूँ, नीचे बिल्कुल भी नहीं गिरता है, मेरे से तो नहीं गिरता है। अगर ये लोग निकालते हैं कभी, मैं नहीं रहती हूँ और इनको जब खाना वगैरह बनाना होता है तो थोड़ा बहुत गिर जाता है, नहीं तो बहुत ज़्यादा उसमें गंदगी नहीं रहती है। फिर भी जब भी मैं आटा वगैरह भरती हूँ तो उसमें झाड़ू लगा लेती हूँ। तो बस किचन में झाड़ू लगाने के बाद फिर मैट वगैरह इधर के सारे हटाए और अभी पूरे घर में मैंने झाड़ू लगा लिया है।
सुबह एक बार तो वही लगाती हूँ, लेकिन मैट वगैरह कुछ नहीं हटाती हूँ, सिर्फ किचन से लेके सीधे जो है बरामदे में आ जाती हूँ और जहाँ तक जगह खाली मिलता है वैसे ही झाड़ू लगता जाता है। अभी ये जो है आ, उसके बाद जो है ये रविवार के संडे के दिन का वीडियो है सुबह का। मैं सैटरडे को कंटिन्यू वीडियो नहीं कर पाई क्योंकि ना मुझे अचानक से जो है मायके जाना पड़ा दोपहर में। वही झाड़ू लगाया और उसके बाद ही तुरंत फ़ोन आ गया तो फिर मुझे मतलब नहाया धोया और तुरंत मैं निकल गई। तन्मय स्कूल से आया और उसी के साथ मैं गई। तो वहाँ गई और आने में जो है लेट हो गया, शाम हो गया। तो फिर और कोई काम तो किया नहीं और ना ही मन था कुछ करने का, कुछ किया नहीं। तो बस अभी ये संडे के दिन का सुबह का टाइम है तो और उठी भी मैं आज लेट ही थी, बहुत ज़्यादा ठंड मतलब हो रखी है तो उठने का बिल्कुल छुट्टी वाले ज़्यादा मतलब ये रहता है ना कि किसी को नहीं जाना है तो कितना भी सोचे हम कि जल्दी उठना है ना, फिर भी थोड़ा बहुत लेट हो ही जाता है। तो वही लेट हो गया और काफ़ी लेट हो गया, मैं उठी हूँ सवा सात बजे करीब। तो उठने के बाद चाय वगैरह बनाई, चाय हमने पिया और अभी तुरंत बना रही हूँ यहाँ पे नाश्ता। तो ये चूरा मटर ही बना रही हूँ। तो आज इनका मन था ना कि नहीं आ, मतलब इन वही है, मैंने बताया ही है कि सबको चूरा मटर मतलब घर में पसंद ही है। तो वैसे तो संडे के दिन मैं कचालू बनाती हूँ, लेकिन आज इनका मूड था कि नहीं चूरा मटर बनाओ। कचालू ना तन्मय थोड़ा सा मन से नहीं खाता है, खाता है बट बहुत ज़्यादा मन से नहीं खाता। तो फिर मैंने चूरा मटर ही बनाया और तन्मय जलेबी लेके आया था, तो बस हम लोगों की प्लेट लग गई है और जलेबी निकाल ली है मैंने। तो बस नाश्ता करने के बाद फिर मैंने झाड़ू पोछा किया और तुरंत जो है नहाने चली गई, क्योंकि वही है कि अभी ना एक तो लेट उठी और लेट नाश्ता वगैरह सब कुछ हुआ, तो फिर मैं अगर बैठ जाती तो फिर वही लेट ही होता जाता। तो और कपड़े भी आज धुलने थे क्योंकि आज ना धूप निकली है, दो तीन दिन के बाद आज धूप निकली है। तो आज हुआ कि कपड़े सारे मैं धो ही देती हूँ। तो कुछ कपड़े तो धुल गए और कुछ ना उसमें मतलब धो के अभी मैंने डाल दिए हैं और कुछ जो है मशीन में अभी धुल रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा कपड़े हो गए थे, बिल्कुल फैलाने का भी जगह नहीं था। तो उसके बाद आ गई हूँ किचन में और यहाँ पे मैंने रख दी है दाल, एक तरफ दूध हो रहा है और उसके बाद थोड़े बहुत काम जो वही कपड़ों का ही था, मशीन में डालना, फिर निकालना, खंगालना, फिर सूखने के लिए डालना, तो ये सब ना काम बढ़ ही जाते हैं। तो वो सब निपटाया किया जो है और उसके बाद दाल हो गई थी, चावल रख दिया और अभी इधर जो है रोटी बना रही हूँ।
दाल में ही मैंने आलू भी डाल दिया था चोखा बनने के लिए, तो वो अभी ठंडा हो रहा है, निकाला है। अभी रोटी बना लूँगी तो फिर तुरंत चोखा बनाऊँगी। तो ये भी ना अभी कुछ काम कर रहे हैं नीचे सफाई वगैरह। संडे के दिन वही ऊपर का तो आज कुछ काम नहीं था क्योंकि सुबह बहुत ज़्यादा ठंड थी, फिर धूप निकली तो मैंने कहा नहीं आज कोई काम नहीं वैसा होगा। और कपड़े धोने का काम वो सारा मैंने निपटा दिया। तो ये नीचे काम कर रहे हैं, तब तक जो है रोटी बनाने के बाद फिर मैंने चोखा वगैरह बनाया और हमने खाना खाया। तन्मय चला गया था घूमने अपने दोस्तों के साथ, वही थर्टी फर्स्ट दिसंबर था तो उसका वो सेलिब्रेशन वगैरह कुछ दोस्तों के साथ था, तो वो चला गया घूमने। तो हम ही दो लोग थे, हमने खाना वगैरह खाया। थोड़ा सा मैं धूप में गई थी, वही टाइम तो बीतते टाइम ही नहीं लगता है, मतलब इस समय ना दोपहर और शाम में कोई फ़र्क ही नहीं लग रहा है कि कब दोपहर हो रहा है और कब तुरंत शाम हो जा रहा है। मतलब काम करते करते ही बारह एक दो बज ही जा, संडे के दिन तो दो ढाई बज जाते हैं काम करते करते ही। और वही है तुरंत बस आधा घंटा एक घंटा इधर उधर करो फिर शाम हो गया। तो अभी जस्ट ना मैं यहाँ पे चावल लेके बैठ गई हूँ, तो ये चावल ना मुझे कल ही साफ़ करने थे, तो लेकिन वही कल मैं चली गई तो ये सब काम हो नहीं पाए, सारा काम रुक गया। तो अभी मैं तुरंत लेके इसको भी बैठ गई हूँ कि ये छोड़ दूँगी ना तो फिर वही सुबह जल्दबाजी इतनी रहती है ना कि उस टाइम पे चावल बीनना डालना नहीं हो पाता है। तो आधा जो है साफ़ कर ले रही हूँ, आधा रख दूँगी, फिर जो है टाइम लगेगा तब करूँगी। आधा इतना कर ले रही हूँ कि दो तीन दिन का काम हो जाएगा, फिर जैसे जैसे टाइम लगेगा तो उसी टाइम करूँगी ना। ठंड की वजह से ना काम करने का बिल्कुल मन ही नहीं कर रहा है। तो चावल मैंने साफ़ किया, उसके बाद तन्मय आया तो वही मूंगफली लेके आया था, तो हम लोग ना मूंगफली बैठ के खाने लगे। और ठंड में ना ये सब मतलब इस टाइम पे तो हो रहा है कि काम कुछ मत करो, बस बैठे रहो कंबल में। और वही है कि कुछ खाने पीने को अगर इस टाइप का मिल जाए ना तब तो मज़ा ही आ जाता है। बनाने को कुछ न रहे और बैठे बैठे बस चाय वगैरह मिलता रहे और इस टाइप का मूंगफली, तो ये सब तो मतलब पूछिए ही मत, अच्छा लगता है। तो और तन्मय को पता है कि हम लोग को बहुत पसंद है, इनको भी बहुत पसंद है ये, तो वो लेके आया, पापा के लिए ही लेके आया था स्पेशली। तो मैं इन ये बोले कि तुम भी चलो खा लो, तो बस मूंगफली वगैरह हमने खाया और वही टीवी देख रहे थे। फिर जो है गई छत पे, कपड़े सारे उतार लिया है मैंने। तो कुछ कपड़े ना जो कल परसों वाले थे वो सूख गए थे जल्दी ही, तो वो छत पे मैं बैठी थी खाना खाने ना, तब भी मैंने मोड़ के उसको रख दिया कि वो हाथ के हाथ उसको मोड़ दूँ, नहीं तो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। और अभी ये सारे कपड़े आज वाले हैं, तो कुछ सूखे हैं और कुछ नहीं सूखे हैं, एक दो मतलब ज़्यादा से ज़्यादा सूख ही गए हैं। धूप निकली थी, अच्छी निकली थी, तो आधा कपड़े तो ड्रायर में सूख ही जाते हैं और धूप निकल गई तो ठीक ठाक सूख गए हैं। बस एक दो स्वेटर वगैरह जो है ना वही नहीं सूखे हैं।
तो बस इनको मोड़ दे रही हूँ क्योंकि आजकल कपड़े छोड़ने लायक नहीं है। छोड़ दीजिए तो फिर अगले दिन बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। दूसरी चीज़ की इनर वगैरह ये सब रहते हैं ना, तो इन सबको चाहिए होता है तुरंत तुरंत पहनने के लिए। तो सबके कपड़े सबकी जगह पे रहते हैं तो सही रहता है, फिर ढूंढ के नहीं देना होता है। तो सारे कपड़े मैंने मोड़ लिए और जो प्रेस करने वाले हैं उनको हटा लिया है, तो वो प्रेस तो अब आज तो नहीं हो पाएगा, वो कल ही होगा। तो बस जो मोड़े हैं जो रखने वाले हैं उनको रख दूँगी। और अभी यहाँ पे मटर छील ले रही हूँ, तो ये अब रात का खाना सुबह के लिए मतलब सारा मटर एक ही साथ छील के रख लेती हूँ एक दिन का पूरा। ये मटर ना कल आया था तो इसको पूरा मैं छील के रख दूँगी। और अभी ये जो बगल में रखा है ना ये पन्नी, इसमें भी आया है, आज सब्जी आया है, तो इसको जो है कल छीलूँगी या फिर टाइम लगेगा रात को तो रात को कर लूँगी, नहीं तो फिर कल। तो इस तरह से होता है, मतलब एक दिन पहले ही मंगा के रख लेती हूँ कि मटर का भी सीज़न है तो कब किसका मन कर दिया कुछ खाने का या कोई आ गया तो मटर ऐसी चीज़ है कि कभी भी फट से अगर छिला हुआ रखा है घर में तो कभी भी कुछ भी बन जाएगा। तो बस ये करने के बाद फिर चलूँगी तो रात का खाना वगैरह ये सब बनाना होगा। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.